हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित कुमार Knowledge Track 24 के ऑनलाइन यूट्यूब मंच पर आप सभी मित्रों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी शानदार तरीके से चल रही होगी। फ्रेंड्स, बहुत सारे ऐसे मित्र हैं जो ये पूछ रहे थे कि आखिर उन्होंने एक से अधिक पोस्ट के लिए अप्लाई किया है तो क्या एग्जामिनेशन टकरा जाएगा, क्या ऐसा होगा कि दो एग्जामिनेशन का शिफ्ट एक ही बार हो जाएगा? तो बिल्कुल नहीं फ्रेंड्स, मैंने इससे पहले भी यह चर्चा करके आपको बताया था कि चूँकि तीन हज़ार रुपये का अमाउंट aiims प्रशासन के द्वारा लिया जा रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि थ्री थाउजेंड का जो अमाउंट होता है एक स्टूडेंट की नज़रिया से अगर आप देखेंगे तो वो काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है। तीन हज़ार रुपये की राशि में बहुत सारे फॉर्म रेलवे एसएससी बैंकिंग के आप भर सकते थे, लेकिन बहुत अधिक अमाउंट चूँकि aiims के लिए, aiims के द्वारा लिया जा रहा है, तो हमेशा इस बात का कोशिश aiims प्रशासन के द्वारा रहता है कि यदि एक कैंडिडेट ने एक से अधिक पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई किया है तो जितने भी पोस्ट के लिए उन्होंने फॉर्म अप्लाई किया है उनको एग्जामिनेशन में ज़रूर जो है सम्मिलित होने दिया जाए। इसी बात को ध्यान में रखते हुए यह नोटिस aiims दिल्ली के द्वारा जारी किया गया है, जो कि 28/11/2023 का ही है। आशा करता हूं कि बहुत सारे मित्र इस नोटिस को देख लिए होंगे, लेकिन वैसे फ्रेंड्स जिन्होंने अभी तक इस नोटिस को नहीं देखा है तो फिर इस वीडियो के माध्यम से देख लीजिए, क्योंकि इसको देखने के बाद आपका बहुत सारा कन्फ्यूजन जो है वो क्लियर हो जाएगा। इसमें बताया गया है कि 17/11/2023 के द्वारा aiims दिल्ली के माध्यम से एडवर्टाइजमेंट नंबर दो सौ उनचालीस ऑब्लिक दो, दो हज़ार तेईस के माध्यम से ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है मांगे गए थे, जिसमें जो है एक से अधिक ग्रुप के लिए भी जो है एग्जामिनेशन के बारे में बताया गया है। और साथ ही साथ यदि आपने एडवर्टाइजमेंट को पढ़ा होगा तो उसमें लिखा हुआ था कि यदि आप एक से अधिक ग्रुप के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको सेपरेटली फ़ी को पेड करके आप ऐसा कर सकते हैं। अब उसी के अकॉर्डिंग और इसमें कुछ क्लेरिफिकेशन किया गया है, देखिए इसको हम लोग पढ़ के आपको बताते हैं। पहला नंबर ऑप्शन में लिख रहा है, An applicant who wish to apply for more than one group post are required to have new registration for each group post. जैसा कि आप जा-, जानते होंगे और आप किए भी होंगे, क्योंकि अब जो है न्यू रजिस्ट्रेशन करने का डेट समाप्त हो गया है। सिर्फ फॉर्म का फ़ी जमा करने का और फाइनल एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए दो दिन तक अर्थात 3 दिसंबर 2023 के संध्या 5 बजे तक का समय दिया गया है। तो न-, आप अगर एक से अधिक पोस्ट भरना चाह रहे थे तो उसमें आपको सभी पोस्ट के लिए अलग-अलग रजिस्ट्रेशन करना था। इसके बाद कुछ फ्रेंड्स कह रहे थे कि क्या एग्जामिनेशन एक ही शिफ्ट में दो दो पोस्ट के लिए हो जाएगा? तो बिल्कुल नहीं। जैसा कि यहाँ पे देखिए दिखाया गया है, examination will be scheduled in a way to enable all applicants in all applied group post where merit will be prepared separately for each group among the applicant applied in the respective post group. तो कहने का अर्थ है कि <clears throat> आपने यदि एक से अधिक पद के लिए अप्लाई किया हुआ है तो फिर यह कोशिश किया जाएगा कि आपका जो एग्जामिनेशन जो कंडक्ट होगा वो अलग-अलग ग्रुप के लिए आपको कंडक्ट करवा करके अलग-अलग जो है उसमें चांस दिया जाएगा और उसका जो शेड्यूल होगा वो भी <clears throat> अलग-अलग होगा। साथ ही साथ मेरिट भी उसका सेपरेटली जो है प्रिपेयर्ड किया जाएगा। For guidelines of number of seat, eligibility criteria, ये सब इन्फॉर्मेशन के लिए बताया गया है कि आप aiims exam dot A C पर जो है लगातार विजिट करते रहें। तो फ्रेंड्स, <clears throat> मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों में से बहुत सारे कैंडिडेट ने फॉर्म को अप्लाई कर दिया होगा। यदि रजिस्ट्रेशन कर रखे हैं और आपने फॉर्म भर रखा है तो फिर तो कोई डाउट ही नहीं है, लेकिन वैसे कैंडिडेट जो जिन्होंने कि रजिस्ट्रेशन कर रखा है लेकिन फ़ी जो है किसी भी कारणवश से नहीं चुका पाए हैं और अपना फाइनल फॉर्म सबमिट नहीं कर पाए हैं, तो उन फ्रेंड से यह रिक्वेस्ट है कि जल्द से जल्द जो है 3 दिसंबर 2023 के संध्या 5 बजे से पहले अपना फाइनल फॉर्म को सबमिट कर लें, क्योंकि यह लास्ट डेट है और लास्ट जो है टाइम आपको दिया गया है। इसके बाद कोई भी समय नया नहीं दिया जाएगा, क्योंकि मिनिस्ट्री की तरफ से यह काफ़ी प्रेशर है कि जल्द से जल्द इस एग्जामिनेशन को कंडक्ट करवा करके न्यू रिक्रूटमेंट जो है के तहत नए aiims में जो भी रिक्तियां हैं उसे जल्द से जल्द भरा जाए। तो फ्रेंड्स, साथ ही साथ एक बात और आप जान लीजिए कि यदि आप पहले से फॉर्म भर चुके हैं और फिर नया फॉर्म भरना चाह रहे हैं तो ये तो आपके लिए संभव नहीं है, लेकिन यदि आपने फिर से रजिस्ट्रेशन उसका पूर्व से कर रखा है तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। कन्फ्यूजन इस बात को लेकर आपको हो रही होगी कि क्या दो या दो से अधिक हम यदि फॉर्म के लिए अप्लाई करते हैं तो एक ही एक ही शिफ्ट में तो नहीं हो जाएगा? बिल्कुल नहीं। aiims प्रशासन के द्वारा यह प्रयास किया जा रहा है कि वैसे कैंडिडेट जो कि एक से अधिक पद के लिए अप्लाई किए हैं उनको सभी जो भी पोस्ट के लिए उन्होंने अप्लाई किया है उसमें मौका दिया जाए। तो निश्चित रूप से आप कंफ्यूज ना हो, फॉर्म जो है निश्चित रूप से भरें। चलिए फिर मिलेंगे नए वीडियो के सेक्शन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो।